इस सब्ज़ी को आपने बहुत बार खाए होंगे, बहुत टेस्टी बनता है। आज हम आपको इसका एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी बताएंगे। आप एक बार खाएंगे तो बार-बार ऐसे ही बनाएंगे। सूखे सब्जी है, आपको बहुत पसंद आएगा। सबसे पहले हमने इसको धो के साफ़ कर लिया है। फिर उसे इस तरह दोनों साइड को पहले काट लीजिए, फिर इसको इस तरह से लंबाई में काटिए। देखिए इस तरह से पतला पतला काटिए इस तरह से। ये देखिए हमने सारा काट लिया है। अब इसके साथ हम लेंगे एक बड़े साइज़ का आलू। इस आलू को भी हम वैसे ही काटेंगे जैसे इसको काटा है, थोड़ा लंबाई में। ये देखिए इस तरह से आप आलू को लंबाई में काट लीजिए, इसे देखने में अच्छा लगता है। थोड़ा मोटा ही रखिए आलू को, बहुत पतला मत कीजिए। इस तरह से देखिए ये हो गया। अब गैस में कढ़ाई डाल के उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें डाल दिया है एक चम्मच साबुत जीरा, साथ ही एक बड़ा प्याज कटा हुआ हमने डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करना है। प्याज का कलर चेंज होने तक हमें इसे भूनना है। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच लहसुन का पेस्ट। इसे भी अच्छे से भून लेंगे। हो गए हैं। अब इसमें हम लोग डालेंगे कटा हुआ आलू। आलू को भी हम लोग थोड़ी देर ऐसे ही चला लेंगे। अगर आप मिर्च खाते हैं तो मिर्च डाल दीजिए अपनी पसंद के हिसाब से। ये देखिए आलू को हम थोड़ी देर ऐसे ही भूनेंगे। उसके बाद उसमें डालेंगे हम एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ ही एक चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी देर हमें आलूओं को तीन चार मिनट ऐसे ही भून के मिक्स करना है। ये देखिए कितना अच्छे से आलू भून चुका है। अब इसमें हम सारे सब्जियों को डाल देंगे और इसे भी अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को लो करके उसे ढक देंगे। इस सब्जी को हमें लो फ्लेम में ही पकाना है। ये देखिए थोड़ी देर बाद जब खोला ढक्कन तो इस तरह से ये पके हुए आपको मिलेंगे थोड़ा-थोड़ा। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालनी है, इसे हमें भाप में ही पकाना है। आलू को तोड़ के देखिए, अभी भी थोड़ा बाकी है, हम इसे फिर से ढक देंगे और बीच-बीच में हिलाते रहेंगे। बिना पानी के है तो आपको बीच-बीच में इसे चेक करना है, हिलाते रहना है। इसी तरह तब तक करना है जब तक कि ये सब्जी पक जाए। ये देखिए सब्जी कितने अच्छे से पक चुके हैं। इस सब्जी में आपको पानी ढेर सारा होता है तो इसलिए इसे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और बिना पानी के ये बहुत टेस्टी बनता है। अगर आप पानी डालेंगे तो ये उतना टेस्टी नहीं बनेगा। थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन बहुत बढ़िया बनते हैं। अब इसमें थोड़ा सा हमने सब्जी मसाला डाल दिया ऊपर से, करीब आधा चम्मच, और अच्छे से मिक्स किया और हो गया रेडी ये सर्व करने के लिए। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना ये सूखे सब्जी। आप एक बार इस तरह से बना के खाइए बिना पानी डाले, बिल्कुल धीमी आंच पे पकाते हुए। थोड़ा सा वक्त लगेगा लेकिन बहुत टेस्टी बनेगा, यकीन मानिए। ये सब्जी आप किसी के भी साथ खा सकते हैं, रोटी, पराठे, पूरी, चावल, किसी के भी साथ खाइए, बहुत टेस्ट देगा। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। Okay then good bye, take care.